Hello and welcome to sk barala study. Hindi की एक और क्लास में आपका हार्दिक स्वागत है। देखिए बीएसटीसी के लिए एक और हिंदी का मॉडल पेपर मैं आपके लिए लेकर आया हूं। बिल्कुल एग्जाम पैटर्न पर आधारित इन वीडियो में हम 30-30 क्वेश्चन देखते हैं हिंदी के मॉडल पेपर में, और आपको भी बताएं हिंदी के आपके एग्जाम में भी 30 क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। तो देखिए आपकी तैयारी अब तक तो अच्छी खासी हो गई होगी और आप लगातार रूप से इन क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर रहे होंगे। तो इस वीडियो को आपको अंत तक देखना है और हर एक क्वेश्चन को अच्छे से समझना है और आंसर कमेंट करके बताना है। और आपको कितने क्वेश्चन आ रहे हैं ये भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। और एक क्वेश्चन मैं आपसे भी पूछूंगा जिसका भी आंसर आपको कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बताना है। तो देखिए बिना आपका समय खराब किए अगर शुरुआत करें पहले क्वेश्चन से, क्या कह रहा है अपना पहला क्वेश्चन, आंखें भर आना, इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा अपने? आंखें भर आना मुहावरे का अर्थ क्या है अपने? आंसू आ जाना, भाव विभोर हो जाना, नींद आना या फिर आंख दुखना। देखिए नींद आना, आंख दुखना ये तो अपने आप ही आप कट कर दोगे। रही बात इसकी और ऑप्शन ए और बी की दोनों की, तो देखिए इनमें अपने आंसर क्या हो जाएगा आप भी कमेंट करके बताइए फटाफट से। देखिए आंखें भर आना मतलब एक तरह से आंसू आ जाना, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। भाव विभोर होना ये नहीं होगा इसका आंसर, आंसू आ जाना ये एकदम होगा करेक्ट आंसर, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। क्वेश्चन सेकंड है, मैं उस पर विश्वास करता रहा और वो मेरी आंखों में धूल झोंकती रही। वाक्य में मुहावरे का अर्थ क्या है अपने? धोखा देना, आंखों में बसाना, सावधान हो जाना या फिर हानि पहुंचाना। मैं तो उस पर विश्वास करता रहा और वो मेरी आंखों में धूल झोंकती रही, यानी कि धूल झोंकना मतलब क्या हो जाएगा? धोखा देना, यानी कि ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। इसलिए किसी पर आप विश्वास मत करिए, हर कोई आपकी आंखों में धूल झोंक सकता है, यानी कि धोखा दे सकता है। सिर्फ और सिर्फ आपको अभी के टाइम पे बीएसटीसी की तैयारी करनी है, क्योंकि देखिए बीएसटीसी की अगर बात करें तो सुप्रीम कोर्ट का भी फैसला आ गया है, इसमें बीएसटीसी में बीएड वाले शामिल नहीं होंगे, यानी कि लेवल 1 पहली से 5वीं तक की जो भर्ती है वो 100% आप ही के लिए होगी। इसलिए आप किसी पर भी विश्वास मत कीजिए इस टाइम, आपको सिर्फ और सिर्फ बीएसटीसी की तैयारी करनी है, क्योंकि कभी भी आपके साथ आंखों में धूल झोंकी जा सकती है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। देखिए ये सब मजाक की बातें हैं, कहने की बात इतनी है कि बीएसटीसी जो कर लेगा, जिसका प्री बीएसटीसी में चयन हो जाएगा, एक तरह से कह सकते हैं 50% आपने मंजिल पा ली है। बीएसटीसी करने वाले जो बंदे होते हैं बहुत कम बेरोजगार रहते हैं, आजकल बेरोजगारी हद से ज़्यादा है। तो क्या है कि आपको बीएसटीसी अगर देखें वर्तमान समय में सबसे कम कंपटीशन और सबसे जल्दी नौकरी अगर देखें तो अपने बीएसटीसी में ही मिलती है। तो आपको इसकी जो भी समय मिल रहा है इसकी भरपूर तैयारी करनी है, समय का भरपूर यूज़ लेना है। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन 3 है, व्यर्थ के काम करना, इस अर्थ को व्यक्त करने वाला मुहावरा कौन सा हो जाएगा? व्यर्थ के काम करना, जख मारना, मुंह लगना, चोर की दाढ़ी में तिनका या फिर चोर के घर छिछोर बैठा। क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए जख मारना हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। व्यर्थ के काम करना, ये मुहावरा आपने काफी बार सुना होगा, जख मारना, ऑप्शन ए। क्वेश्चन 4 है, अपना मीठ अनकर तीत आतीत, इसका अर्थ क्या हो जाएगा अपने? अपना मीठ अनकर तीत, यानी कि खुद की बात अच्छी और दूसरे की खराब लगना। देखिए ये एकदम करेक्ट आंसर है। अपनी बात क्या है, अपने मीठी लगती है और दूसरे की अपने खराब लगती है, यानी कि अपना मीठ और अनकर तीत, ऑप्शन है इसका करेक्ट आंसर है। अपनी बात तो अपने एकदम अच्छी लगती है, मीठी लगती है, और दूसरों की बात क्या लगती है, खराब लगती है। क्वेश्चन 5 है, निम्न में से व्यंजन संधि का उदाहरण कौन सा है अपने? व्यंजन संधि का पूछा है इसमें। यशोवर्मा, पुरोधा, मनोयोग या सुष्मिता, क्या हो जाएगा इसका आंसर? फटाफट से बताइए। देखिए व्यंजन संधि का अगर उदाहरण देखें तो क्या होगा इसका आंसर? देखिए यशोवर्मा की अगर बात करें तो ये अपने विसर्ग संधि का उदाहरण है, विसर्ग का। पुरोधा, पुरहधंधा, ये भी विसर्ग संधि का उदाहरण है। मनोयोग भी अपने विसर्ग संधि का उदाहरण है। तो सुष्मिता हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ये अपने व्यंजन संधि का उदाहरण है। और इसकी संधि विच्छेद भी अगर देखें तो सु आगे आता है अपने और स्मिता आता है, क्या आता है अपने? स्मिता, स्मिता ही आता है। और इस स का क्या हो जाता है? श हो जाता है। तो आप ये ध्यान रखें, ये इसका संधि विच्छेद के से अपने संधि शब्द बनता है। तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। ये अपने क्या है? व्यंजन संधि का उदाहरण है। क्वेश्चन 6, महिष की संधि क्या हो जाएगी? क्या हो जाएगा इसका आंसर? महाधन ईश, महाधन ईश, महिधन ईश या महिधन ईश, क्या हो जाएगा इसका आंसर? देखिए महिष देखते ही कई सारे बच्चों ने क्या होता है अपने महेश रट रखा होता है एक तरह से। महेश आ जाए तो गुण संधि इसमें महेश का हो जाएगा अपने महाधन ईश, इस प्रकार रट रखा होता है। और सीधे ये देखते ही अपने ऑप्शन फर्स्ट ही ये करके आ जाते हैं। लेकिन देखिए ये महेश नहीं दे रखा है, ये महिष दे रखा है, महिष। अगर महेश होता तो अपने महाधन ईश हो जाता और अपने ये पहला ऑप्शन हो जाता, अपने ये गुण संधि हो जाती। लेकिन देखिए महिष है तो महिष का अपने क्या होगा? महिधन ईश होगा, महिधन ईश। और इसमें गुण संधि नहीं होगी, अपने ये दीर्घ संधि होगी। इसमें भी ई की मात्रा है और आगे भी ई है, समान स्वर मिल के अपने क्या है बड़ा ई बना देंगे, ये दोनों ही बड़े ही हैं वैसे, तो अपने महेश हो जाएगा अपने। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा ये, ना कि ऑप्शन ए। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। और महेश होता तो अपने ये हो जाता और महेश का अपने ये होगा ऑप्शन सी।
क्वेश्चन 7 है, निम्न में से समाहार द्वंद्व का उदाहरण कौन सा है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? समाहार द्वंद्व का उदाहरण माता पिता, पाप पुण्य, भूत प्रेत या फिर हानि लाभ। देखिए द्वंद्व समास के भी काफ़ी सारे एक तरह से कह सकते हैं भेद हैं। कौन कौन से भेद हैं? एक होता है अपने वैकल्पिक द्वंद्व, एक होता है अपने समाहार द्वंद्व, एक होता है अपने एक तरह से कह सकते हैं वैकल्पिक हो गया, समाहार हो गया, और एक अपने इतरेतर द्वंद्व। इतरेतर, जैसे अपने इतरेतर की अगर बात करें तो जैसे माता पिता की अगर बात करें तो इनको लिखते हैं अपने माता और पिता, इसका समास विग्रह करें तो माता और पिता, यानी कि इसमें दोनों पद प्रधान है, माता भी प्रधान है, पिता भी प्रधान है। तो ये किस प्रकार का है अपने इतरेतर, इतरेतर द्वंद्व का उदाहरण है ये। और एक होता है अपने वैकल्पिक द्वंद्व, यानी कि जैसे अगर बात करें पाप पुण्य की अगर बात करें तो पाप और पुण्य दोनों एक साथ तो हो नहीं सकते, तो या पाप आएगा या पुण्य आएगा, यानी कि पाप या पुण्य इस प्रकार आएगा। जैसे लाभ हानि की बात करें तो लाभ या हानि, यानी कि वैकल्पिक द्वंद्व है। लेकिन अगर बात करें समाहार द्वंद्व की तो एक पूरे समूह का बोध कराता है ये अपने, जैसे अपने भूत प्रेत, यानी कि भूत प्रेत आदि, भूत प्रेत, भूत पूत हो गया ये, भूत प्रेत इस प्रकार लिखते हैं, भूत प्रेत आदि, इस प्रकार इसका विग्रह करते हैं। तो समाहार द्वंद्व का क्या हो जाएगा अपने ऑप्शन सी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ये सही आंसर है। ये थोड़ा डिटेल में डीप पूछा गया क्वेश्चन है, लेकिन इस तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं, आपको ये ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, विपद धन जाल शब्द का सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा अपने? विपद धन जाल, देखिए इस द का अगर देखें तो ये ज हो जाता है ज, तो देखिए विपद जाल हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ऑप्शन ये हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, विपद जाल, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। विपद जाल ये हो जाएगा, ये ज है, इस द से मिलकर बनाइए, द से ज बनाइए, आधे द से आधा ज बन गया, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर। और ये व्यंजन संधि का उदाहरण है, कौन सा आपने? व्यंजन संधि का, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, अन्वित का सही संधि विच्छेद किया जाएगा। अन्वित का देखिए इसमें भी काफ़ी सारे कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं काफ़ी सारे शब्द इसमें। देखिए अन्विति अगर बात करें, अन्विति एक आता है अन्विति और ये है अपने अन्वित, इस तरह के प्रश्न आपको कंफ्यूज कर सकते हैं। तो देखिए अन्विति की अगर बात करें, अन्विति की, तो अपने ये अनुधन इति, अनुधन इति ये होता है इसका संधि विच्छेद, अनुधन इति ये अन्विति का संधि विच्छेद है। लेकिन देखिए अगर बात करें अन्वित का, तो यहाँ पर इति नहीं आएगा, अनुत आएगा अपने 100% अनु आएगा, लेकिन अनु के बाद इत आएगा, इत, तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा अपने, ऑप्शन बी हो जाएगा एकदम करेक्ट आंसर, अनुधन ईत आएगा, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है ये। और ये दोनों अपने किसके हैं, यण संधि के उदाहरण हैं। अन्विति भी आ जाए अगर, तो अन्विति अपने अनुधन इति है, ये हो जाएगा, और अन्वित आ जाए तो अपने अनुधन ईत है, ये होगा अपने ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन 10 है, पद दलित में कौन सा समास है? तो देखिए पद दलित में अपने कौन सा समास है, तत्पुरुष, कर्मधारय, अव्ययीभाव या इनमें से कोई नहीं। क्या हो जाएगा इसका आंसर? पद दलित में अगर बात करें तो ये अपने तत्पुरुष समास का उदाहरण है, पद से दलित, पद से दलित, ये अपने ये ऑप्शन है इसका करेक्ट आंसर है, ये समास विग्रह हो जाएगा। कटघरा शब्द में प्रयुक्त समास कौन सा है? कटघरा आपने काफ़ी बार नाम सुना होगा, जैसे न्यायालय में अपने कोर्ट में होता है, कटघरे में आकर खड़े हो जाओ, यानी कि काठ का मतलब क्या होता है? काठ का मतलब अपना होता है लकड़ी, और काठ का गरा यानी कि जो अपने एक तरह से जो अपने जज होता है उसके सामने से लकड़ी से बना हुआ एक तरह से एक होता है जहाँ पर मुजरिम आके यहाँ पर कुछ जो बयान देता है, वकील पूछता है, आपने देखा होगा, तो उसकी बात हो रही है, यानी कि तीसरा कोई विशेष अर्थ निकल रहा है। काठ का जो अपने घर है या फिर एक तरह से कह सकते हैं जहाँ पर अपराधी खड़ा रहता है उसको बोलते हैं ये कटघरा। तो ऑप्शन है इसका करेक्ट आंसर है काठ का घर या काठ का घरा, ऑप्शन है इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। बहुव्रीहि समास का उदाहरण है ये। क्वेश्चन 12 है, बनेला शब्द में प्रत्यय क्या है अपने? बनेला, क्या हो जाएगा इसका आंसर? देखिए यहाँ पर डबल मात्रा आ रही है तो निश्चित तौर पर इसमें एला प्रत्यय होगा, एला, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है, ये हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, बंधन एला बनेला, ऑप्शन डी सही आंसर है। स्वर्गीय में प्रत्यय क्या हो जाएगा? देखिए प्रत्यय क्या होते हैं, अपने शब्द के जो अंत में लगते हैं उनको प्रत्यय बोलते हैं, वो उपसर्ग क्या होते हैं, शब्दों के आगे लगते हैं, और प्रत्यय शब्द के अंत में लगते हैं, तो इसमें एला प्रत्यय है। स्वर्गीय में अगर बात करें तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? स्वर्ग ये मूल शब्द है और इसमें क्या है अपने ई प्रत्यय है, ई, तो स्वर्गीय बन जाता है इस प्रकार, तो ऑप्शन इसमें भी डी आंसर सही है। क्वेश्चन 14 है, दार परसर्ग युक्त इस शब्द का अर्थ स्वाभिमानी होता है। क्या हो जाएगा इसका आंसर? देखिए परसर्ग का मतलब क्या होता है अपने, एक तो होता है उपसर्ग जो शब्द के आगे लगता है, और परसर्ग होता है अपने शब्द के पीछे लगने वाला, यानी कि प्रत्यय की बात कर रहे हैं। तो इसमें दार प्रत्यय लगाने से किसका अर्थ अपने स्वाभिमानी हो जाता है? सरदार, जिम्मेदार, खुददार या दमदार। देखिए खुददार, खुद के पीछे अगर दार प्रत्यय लगा दें तो क्या हो जाएगा अपने खुददार हो जाएगा, और खुददार का मतलब क्या होता है? स्वाभिमानी होता है अपने, ऑप्शन सी।
प्रभावित शब्द में प्रत्यय क्या है अपने? प्रभाव, त या इत, क्या हो जाएगा इसका आंसर? देखिए प्रभावित में अगर बात करें तो कौन सा अपने मूल शब्द, इसमें प्रभाव मूल शब्द है और इसमें इत प्रत्यय है, तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन 16 है, निम्न में से अशुद्ध वाक्य कौन सा है? इन चारों में अशुद्ध वाक्य, व्यक्ति यौवनावस्था में अनेक भूलें करता है, या फिर बौद्ध साहित्य पाली में लिखा गया है, जैन साहित्य प्राकृत में लिखा गया है, या फिर उपयुक्त कथन सत्य है, ये भी एक वाक्य है। तो कौन सा वाक्य गलत है? तो देखिए उपयुक्त कथन सत्य है, ये भी सही है। जैन साहित्य प्राकृत में लिखा गया है, ये भी एकदम सही लिखा है। बौद्ध साहित्य पाली में लिखा गया है, ये भी वाक्य एकदम सही है। लेकिन देखिए व्यक्ति यौवनावस्था में अनेकों भूलें करता है, ये हो जाएगा गलत, क्योंकि देखिए यहाँ पर ये अनेकों ये नहीं आएगा, अनेकों ये अपने अशुद्ध हैं। आगे एक क्वेश्चन भी आ रहा है आपके, इसका शुद्ध शब्द कौन सा होगा? अनेक होगा, क्योंकि देखिए अनेक का मतलब ही क्या होता है? बहुत सारे, तो अनेक का बहुवचन तो होगा नहीं। अनेक अपने आप में क्या है, एक तरह से बहुवचन का बोध करा रहा है, अनेक का मतलब ही बहुत ज़्यादा होता है, तो अपने अनेकों नहीं आएगा यहाँ पर, ये अनेक आएगा यहाँ पर, तो ये अपने अशुद्ध हो जाएगा, ऑप्शन है। जैसे एक क्वेश्चन आ रहा है 18वां क्वेश्चन, इसमें देख सकते हैं हम क्वेश्चन 17 पहले देख लीजिए, निम्न में से अशुद्ध शब्द कौन सा है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? देखिए अशुद्ध शब्द कौन सा है? वेशभूषा, इसी प्रकार देखते हैं, इसी प्रकार लिखते हैं इसको, तो ये आप ध्यान रखें, वेशभूषा इसी प्रकार लिखते हैं, अंतरात्मा भी इसी प्रकार लिखते हैं, अंतःकरण भी इसी प्रकार लिखते हैं, लेकिन देखिए व्यवहारिक नहीं होता है, ये होता है अपने व्यावहारिक होता है, व्यावहारिक होता है, ये व्य की जगह व्य आएगा, बस इतना सा अंतर है। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन 18 है, निम्न में से अशुद्ध शब्द कौन सा है? अनुगृहित। देखिए कहीं कहीं अपने ग्रहित इस प्रकार लिखा जा सकता है, ये गलत होगा, अपने गृह इस प्रकार लिखा जाएगा अपने, जैसे पृथ्वी इस प्रकार आता है, लेकिन पृथ्वी नहीं लिखा जाता है अपने, ये पृथ्वी इस प्रकार लिखा जाता है, तो ये अपने गलत है, मतलब ये अनुगृहित सही है, अगर ग्रह इस प्रकार लिखा जाता है ग्रहित तो ये गलत हो जाएगा। तो ये पहला एकदम सही है, पहला एकदम सही है। अतिथि इस प्रकार लिखा जाता है, अत्यधिक इसी प्रकार लिखा जाता है, लेकिन देखिए अनेकों ये नहीं होता है अपने, ये होता है अपने अनेक इस प्रकार लिखा जाता है, तो ये अपने ऑप्शन डी इसका अशुद्ध है। क्वेश्चन 19 है, निम्न में से अशुद्ध शब्द कौन सा हो जाएगा? इसमें भी हमें अशुद्ध बताना है। आधीन, आपातकाल, असूया या फिर आह्वान, क्या हो जाएगा इसका आंसर? देखिए आपात काल इस प्रकार अगर लिखा जाए तो ये गलत है, इसमें ये त इसमें छोटा आता है तो ये एकदम सही है। आह्वान भी सही है, असूया भी सही है, लेकिन आधीन नहीं होता है, ये अपने होता है अधीन। क्या होता है अपने? अधीन। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है, ये अशुद्ध है।
क्वेश्चन 20 है, मजदूर मेहनत करता है किंतु उसके लाभ से वंचित रहता है। यह किस प्रकार का वाक्य है? सरल वाक्य, मिश्र वाक्य, संयुक्त वाक्य या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए मजदूर मेहनत करता है उसके लाभ से वंचित रहता है, और ये अपने क्या है, ये दो अलग अलग उपवाक्य हैं और ये योजक शब्द से जुड़ा है और एक दूसरे पे ऊपर क्या है निर्भर नहीं कर रहे हैं, तो ये अपने क्या है संयुक्त वाक्य उदाहरण है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन 21 है, किसी ग्रंथ के आरंभ का वक्तव्य वाक्यांश के लिए प्रयुक्त शब्द क्या हो जाएगा इसमें? किसी ग्रंथ के आरंभ का वक्तव्य, इसके लिए एक शब्द क्या होगा अपने? उपकथन, उत्कथन, प्राकथन या फिर संबोधन। क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए किसी भी ग्रंथ के आरंभ का जो वक्तव्य होता है उसको प्राकथन के नाम से जानते हैं। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन 22 है, किसी पक्ष का समर्थन करने वाला, इस वाक्य के लिए एक शब्द क्या हो जाएगा अपने वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? पाक्षिक, समर्थक, पक्षपाती या फिर अधिवक्ता। क्या हो जाएगा इसका आंसर? किसी पक्ष का समर्थन करने वाला यानी कि समर्थक होता है, ऑप्शन बी। क्वेश्चन 23 है, जिस वाक्य में एक प्रधान उपवाक्य व एक आश्रित उपवाक्य हो वह किस प्रकार का वाक्य है? सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य, प्रश्नवाचक वाक्य। क्या हो जाएगा इसका आंसर? देखिए ऐसे क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक तो अपने आता है उद्देश्य, उद्देश्य व विधेय क्या है अपने? उद्देश्य विधेय किसके अंग है अपने? ये वाक्य के अंग है, आप ध्यान रखें वाक्य के अंग। पहले भी मैं कई बार आपको समझा चुका हूँ। एक प्रश्न आता है, जिस वाक्य में केवल एक उद्देश्य और केवल एक विधेय हो वह किस प्रकार का वाक्य होता है? वो अपने सरल वाक्य होता है। और एक प्रश्न ये आता है कि एक प्रधान उपवाक्य और एक आश्रित उपवाक्य हो, अगर प्रधान और आश्रित वाला भाव आ जाए अगर, तो इस प्रकार के वाक्य अपने क्या कहलाते हैं? मिश्र वाक्य कहलाते हैं। ये आप ध्यान रखिए, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर। जैसे अगर मैं कोई उदाहरण लूँ कि अगर आपने मेहनत की होती तो आप BSTC में सेलेक्ट हो जाते। तो देखिए अगर आपने मेहनत की होती तो आप BSTC में सेलेक्ट होते, यानी कि मेहनत की होती इसके ऊपर आश्रित कर रहा है सिलेक्शन होना, तो ये क्या है अपने इस प्रकार का वाक्य अपने मिश्र वाक्य कहलाता है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन 24 है, अमित और अमित शब्द युग्म का अर्थ क्या है अपने? एक तो अपने अमित है और एक अमित है, इसमें एक छोटी मात्रा है, इसमें बड़ी मात्रा है, बोलने में एक जैसे लेकिन इनका अर्थ अलग अलग हो जाता है। पहले वाले अमित का अगर बात करें तो इस अमित का मतलब क्या होता है, एक तरह से कह सकते हैं बहुत सारे अनेक अनेक अर्थ निकल रहा है। इसमें कठिन तो आएगा नहीं, विशाल महान ये भी नहीं आएगा, बहुत आएगा। अमित का मतलब क्या है अपने बहुत, और दूसरे वाले अमित का मतलब होता है दुश्मन या फिर शत्रु। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है ये।
अगला प्रश्न है, अंबुज और अंबुधि शब्द युग्म का अर्थ क्या हो जाएगा आपने? देखिए अंबुज का मतलब क्या होता है अपने, अंबु का मतलब क्या है, पहली बात तो आप बताइए मेरे को कमेंट करके आप, अंबु का मतलब क्या होता है? अंबु का मतलब होता है अपने जल, पानी। और ज का मतलब अगर किसी शब्द के पीछे ज लग रहा है तो मतलब जन्म लेने वाला। अंबु में जो जन्म लेता है उसको क्या बोलते हैं, यानी कि जल में जो पानी में जन्म लेने वाला अपने कमल को बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कमल को। और अंबुधि यानी कि अंबुधि, धी का मतलब धारण करना, जल को जो धारण करता है उसको क्या बोलते हैं? तो जल एक जगह इकट्ठा कहाँ रहता है अपने? सागर में। तो कमल और सागर हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ऑप्शन बी एकदम करेक्ट आंसर है। कमल और सागर एकदम सही है। पहले वाला अंबुज अपने कमल है और अंबुधि अपने क्या है? सागर है। क्वेश्चन 26 है, आकर्षण का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? सिंपल सा क्वेश्चन है, यह तो जरूर से जरूर आपको आना चाहिए। कर्षण, विकर्षण, घर्षण या अपमान। देखिए आकर्षण ये शब्द आ रहा है तो कई सारे विलोम शब्द में क्या करते हैं, ये उपसर्ग हटा देते हैं आ और सीधा कर्षण कर देते हैं, लेकिन ये गलत है। अपने विलोम शब्द पूछा है यहाँ पर, मूल शब्द नहीं पूछा है, अपने विलोम शब्द पूछा है। विलोम का मतलब क्या है? उल्टा अर्थ। तो इसमें विकर्षण हो जाएगा अपने करेक्ट आंसर, ये अपने आकर्षण का विलोम है। क्वेश्चन 27 है, कानन का पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा? कानन का पुष्प, विहिप, वन या इनमें से कोई नहीं। देखिए कानन का मतलब क्या होता है, एक तरह से कह सकते हैं एक घना जंगल। घना जंगल के लिए अपने कानन का यूज करते हैं, अपने वन के लिए भी बोलते हैं वन, या फिर अपने एक तरह से कह सकते हैं विपिन, विपिन को भी अपने कानन का पर्यायवाची माना गया है। तो देखिए इसमें क्या हो जाएगा अपने ऑप्शन सी हो जाएगा एकदम करेक्ट आंसर। वन के अगर पर्यायवाची शब्द पूछे तो अपने क्या है, कानन, अरण्य, वन, विपिन, ये सभी क्या है, वन के पर्यायवाची शब्द हैं। भुजंग का पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा? केंचुआ, गिरगिट, सर्प या तोता। भुजंग का मतलब क्या होता है अपने? सांप होता है। क्या होता है अपने? सांप होता है। देखिए भुजंग के पर्यायवाची क्या क्या होते हैं अपने? एक तो अपने सांप, नाग, ये सभी आप मालूम ही आपको वैसे। एक अपने है सर्प, सर्प भी सांप का पर्यायवाची है। फणीस, विषधर जो विष को धारण करने वाला, ये अपने भोलेनाथ के लिए भी बोलते हैं, भगवान शिव के लिए। उरग, उरग भी अपने क्या है, सांप का पर्यायवाची शब्द है। और एक काफ़ी महत्वपूर्ण व्याल, उरग और व्याल काफ़ी बार पूछे जाते हैं, आप ध्यान रखें, विशेष तौर पर अपने उरग पूछा जाता है। तो ये सभी आप ध्यान रखें सांप के पर्यायवाची शब्द हैं। तो भुजंग आ जाए, सांप आ जाए, नाग आ जाए, सर्प, फणीस, विषधर, उरग, व्याल, एक आता है अपने अही, ये सभी अपने क्या है, सांप के पर्यायवाची शब्द हैं। तो सर्प हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर।
क्वेश्चन 29 है, आहार शब्द में मूल शब्द क्या है? आहार का मूल शब्द क्या हो जाएगा अपने? देखिए इसमें आहार तो अपने उपसर्ग हैं और हार इसमें मूल शब्द हैं। ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? सी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। देखिए हार मूल शब्द है और इसके आगे आगे अगर कोई दूसरे उपसर्ग लगा दे तो इसका अर्थ का अनर्थ हो जाता है। जैसे इसमें आ उपसर्ग लगा दिया तो ये आहार हो गया, प्रति उपसर्ग लगा दिया तो ये अपने प्रतिहार हो गया, सम उपसर्ग लगा दिया तो ये संहार हो गया, यानी कि विनाश हो गया। एक तो अपने ये भोजन की बात हो रही है और एक में हार में अगर सम उपसर्ग लग गया तो ये संहार हो गया एक तरह से, यानी कि अर्थ का अनर्थ हो जाता है अपने उपसर्गों से। तो मूल शब्द तो अपने ये हार ही है और आ इसमें क्या है? उपसर्ग है। नी उपसर्ग का सामान्यतः अर्थ क्या होता है अपने नी उपसर्ग का? बुरा, रहित, निकला या नीचा, क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए नी उपसर्ग का अगर बात करें तो इसका एक तरह से देखा जाए तो रहित के अर्थ में इसका यूज किया जाता है। ऑप्शन भी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। और रहित कह लो या फिर एक तरह से कह सकते हो जैसे आपने इसके शब्द देखे निकम्मा, निकम्मा, ये अपने इसमें क्या है? नी उपसर्ग है। एक तरह से देखें निहत्ता, निहत्ता, और भी काफ़ी सारे रोग है जैसे निरोग, निरोग यानी कि रोग जिसमें नहीं है उसको बोलते हैं निरोग, यानी कि जो एकदम स्वस्थ है जिसमें कोई रोग नहीं है। तो रहित या फिर अभाव के अर्थ में अपने नि उपसर्ग का यूज़ किया जाता है। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। तो दोस्तों ये थे इस वीडियो के 30 महत्वपूर्ण प्रश्न। 31वें क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट करके बताना है। ये आपका क्या है? होमवर्क है, होमवर्क। और अपने दोस्तों के साथ तो शेयर करना ही है और वीडियो लाइक तो ज़रूर करके जाना आप। तो देखिए निम्न में से किस शब्द में अ उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? अचूक, असल, अडिग या अमल। इन चारों में आपको अ तो नज़र आ ही रहा होगा, लेकिन एक शब्द ऐसा है जिसमें अ उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? अचूक, असल, अडिग या अमल। क्या होगा इसका आंसर? आप फटाफट से कमेंट करके आंसर बताइए। और इन 30 में से आपको कितने क्वेश्चन एकदम करेक्ट आ रहे थे ये भी आप कमेंट करके फटाफट से बताइए। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।